नमस्कार भक्तों, जय मां भद्रकाली, जय महाकाल। हमारे यूट्यूब चैनल प्राचीन मंत्र रहस्य में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो भक्तों, हमेशा की तरह ही आज हम आपको बताने वाले हैं शत्रु मुख स्तंभन क्रिया के बारे में। जी हाँ, अगर आपका कोई ऐसा शत्रु है जो आपके कारोबार में, आपके आस पड़ोस में या आपके परिवार में आपकी बदनामी करने की कोशिश कर रहा है, अपने मुख से आपके प्रति बहुत ही गलत शब्द उच्चारण कर रहा है, आपकी बहुत ज्यादा बदनामी हो रही है, जिसके कारण आपका घर से बाहर निकलना बंद हो गया हो, अगर ऐसी स्थिति आपके सामने बनी हुई है तो आज का यह टोटका आप अवश्य पूरा देखिए, क्योंकि अगर आप इस टोटके का सही तरीके से इस्तेमाल कर लेंगे तो आप अपने बड़े से बड़े शत्रु का मुख जो है स्तंभन कर पाएंगे। जी हां भक्तों, आपका जो शत्रु होगा आपके प्रति एक भी शब्द उसके मुख से कभी भी नहीं निकलेगा, ना तो वह आपकी बुराई कर पाएगा और ना ही लोगों को आपके बारे में गलत बता पाएगा। तो ऐसे शत्रु का मुख स्तंभन करने के लिए आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही सरल और शीघ्र फल देने वाला टोटका बताने जा रहा हूं। तो भक्तों, इस वीडियो को अंत तक देखकर इस टोटके की संपूर्ण विधि जानें। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सबसे पहले नीचे दिए लाल बटन के ऊपर क्लिक करके अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि भविष्य में आने वाली हर एक वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके और आप उन वीडियो के जरिए अपनी समस्त समस्याओं का नाश कर पाएं। तो भक्तों, यह जो टोटका है बहुत ही सरल टोटका है। इस टोटके को करने के लिए आपने शनिवार का दिन चुनना होगा। जी हाँ, शनिवार के दिन इस टोटके को किया जाता है, तो आपने शनिवार का दिन चुन लेना है और अपने शत्रु की फोटो और उसका नाम आपको पता होना चाहिए। यह टोटका आप अपने शत्रु की फोटो और उसके नाम के साथ कर सकते हैं, किसी भी जगह पर कर सकते हैं। शनिवार के दिन आपने करना है, लेकिन करने के लिए आपको संध्या यानी कि जिसे शाम कहा जाता है, संध्या का समय आपने चुनना होगा और संध्या के समय के भीतर ही आपने इस टोटके को करना है। तो भक्तों, आपने क्या करना होगा कि अपने शत्रु का इस प्रकार से आपने फोटो ले लेना है और फोटो लेने के बाद आपने लेनी होगी दो लौंग। जी हाँ, इस प्रकार से आपने दो लौंग ले लेनी है। लौंग टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, लौंग साबुत होनी चाहिए। और यह दोनों की दोनों जो लौंग है आपने अपने शत्रु के मुख के ऊपर इस प्रकार से रख देनी है। रखने के बाद भक्तों, आपने क्या करना होगा कि थोड़ा सा सिंदूर आप अपने शत्रु के मुख के ऊपर डाल दीजिए और डालने के बाद आपको एक मंत्र का जाप करना है। यह स्तंभन क्रिया का बहुत ही महाशक्तिशाली मंत्र है। इस मंत्र का जाप करते ही आपके शत्रु का मुख आपके प्रति हमेशा हमेशा के लिए स्तंभित हो जाएगा। तो भक्तों, जो मंत्र है वह इस प्रकार से है। यह देखिए, आपको पढ़ने में आसानी होगी, आप पढ़ भी सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत परेशानी आ रही है तो मैं आपको बोलकर भी बताऊंगा। तो आपने जो मंत्र है इसका जाप करना है। ओम नमो भगवते शत्रुणा मुख स्तंभय अमुक मुख स्तंभय कुरु कुरु हु फे स्वाहा।
ओम नमो भगवते शत्रुणा मुख स्तंभय अमुक मुख स्तंभन कुरु कुरु ओम ह्रू फे स्वाहा। तो इस प्रकार से आपने इस मंत्र का जो जाप रहेगा यह 555 बार, जी हाँ, पांच पांच पांच, पांच सौ पचपन बार आपने इस मंत्र का जाप अपने शत्रु की फोटो को उसके मुख के ऊपर दो लौंग और थोड़ा सा सिंदूर डालकर आपने इस मंत्र का 555 बार जाप कर लेना है। और जैसे ही आपके जाप पूरे होते हैं तुरंत इन दोनों लौंग और तस्वीर को लाल कपड़े में बांधकर गांठ लगाकर उसे बहते हुए पानी में जल प्रवाहित कर दीजिए। आपके शत्रु का मुख हमेशा हमेशा के लिए स्तंभित हो जाएगा। वह आपके प्रति कभी भी गलत शब्द ना तो उच्चारण करेगा और ना ही किसी दूसरे व्यक्ति के साथ आपकी बुराई कर पाएगा। तो भक्तों, यह जो टोटका है बहुत ही सरल टोटका है, किसी भी समय किया जा सकता है। शनिवार के दिन ही आपने करना है और किसी भी दिन आप कर सकते हैं। वैसे तो अमावस्या होगी, पूर्णिमा होगी, ग्रहण होगी, होली होगी, दीपावली होगी, यह बहुत ही उत्तम दिन माने जाते हैं। अगर इन दिनों में भी आप करेंगे तो शनिवार की आवश्यकता नहीं है। आप इन दिनों में कीजिए या शनिवार को ही यह टोटका कीजिए, आपको सफलता एक हजार एक परसेंट अवश्य मिलेगी और आपके शत्रु का मुख हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। वह कभी भी आपकी बुराई किसी के सामने भी नहीं कर पाएगा। तो भक्तों, इस टोटके का इस्तेमाल करके अपनी समस्त समस्याओं का नाश करें। अधिक जानकारी वह सहायता प्राप्त करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए नंबरों से आप हमें संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों। जय मां भद्रकाली, जय महाकाल।